सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो मित्रों, क्यों यमराज को धरती पर जन्म लेना पड़ा? तो महात्मा मांडव्य के साप से साक्षात धर्मराज ही विदुर रूप में उत्पन्न हुए। एक बार राजपुरुषों द्वारा पीछा किए जाने पर बहुत से चोर चोरी का माल महर्षि मांडव्य जी के आश्रम में रखकर और चोर वहीं छिप गए। मुनि ध्यानस्थ थे, उन्हें इस बात की किंचित जानकारी नहीं थी, अतः राजपुरुषों के पूछने पर उन्होंने कुछ नहीं कहा। तब उन राजपुरुषों ने आश्रम में खोजबीन प्रारंभ की तो चोर एवं चोरी का माल दोनों ही बरामद हुए। फिर तो उनका मुनि पर भी संदेह हो गया और चोरों के साथ ऋषि मांडव्य को भी राजा ने सूली पर चढ़ा देने का हुक्म दे दिया। अन्य चोर तो तत्काल मृत्यु को प्राप्त हो गए, परंतु महामुनि मांडव्य सूली के अग्रभाग पर बैठे हुए तप ही करते रहे। बहुत दिनों तक इस प्रकार तपोधन मुनि को सूली पर बैठ देखकर राजकर्मचारियों ने जाकर राजा से यह समाचार सुनाया। राजा तत्काल ही दौड़ाए और बहुत प्रकार से अनुनय विनय कर अपराध के लिए क्षमा याचना करते हुए मुनि को सूली से उतार दिया। शूल की किंचित अनी शरीर में प्रविष्ट हो गई थी, जो निकालने का प्रयत्न करने पर भी नहीं निकल सकी, तो उसे उतना काट दिया गया। शूल की अनी को शरीर में धारण करने से आगे चलकर इनका नाम अनिमांडव्य पड़ गया। एक बार महर्षि ने धर्मराज के पास जाकर उन्हें उलाहना देते हुए कहा कि मैंने अनजाने में कौन सा ऐसा पाप किया है जिसके फल, जिसका फल का भोग मुझे इस रूप में प्राप्त हुआ है। तो धर्मराज ने कहा कि आपने बाल्यावस्था में एक पतंगे के पुच्छ भाग में सिंक प्रविष्ट करा दी थी, उसी का यह फल मिला है। तो ऋषि ने कहा, एक तो बाल्यावस्था में धर्मशास्त्र का ज्ञान नहीं होता, दूसरे तुमने थोड़े से अपराध में मुझे बहुत बड़ा दंड दिया है, अतः धर्म तुम मनुष्य रूप में जन्म लोगे। इसी कारण धर्मराज विदुर रूप, विदुर रूप से उत्पन्न हुए। तो बोलिए जय सिया राम, जय जय सिया राम।